श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। सावन का बहुत ही पवित्र महीना आरंभ हो रहा है और आप सभी को सावन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। महादेव आपकी सभी इच्छाएँ, सभी मनोकामनाएँ पूरी करें। देखिए 108 चीज़ें चढ़ाने का सावन के महीने में बहुत ज़्यादा महत्व होता है। कई लोगों के मेरे पास में क्वेश्चन आ रहे थे कि मैडम 108 चीज़ों को हमें किस प्रकार चढ़ाना है, हम कैसे चढ़ाएँ। कहने का मतलब ये है कि क्या हम पूरे सावन के महीने में डेली चढ़ा सकते हैं या फिर सिर्फ सोमवार को ही हमें चढ़ाना है, या फिर हमारे घर में जो शिवलिंग है उस पर हम 108 चीज़ें चढ़ा सकते हैं या नहीं है। तो इसी बात का हम आज की वीडियो में जानकारी आपको देंगे कि 108 चीज़ें हमें किस प्रकार से चढ़ानी है और वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसे चढ़ाने से सावन के महीने में हमें बहुत ज़्यादा फल मिलता है और हमारी सारी इच्छाएं, सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। पूज्य गुरु जी की कथा सुनकर ही आपको पूरी तरह समझाने की कोशिश करूंगी। दोस्तों, यदि आपने पूरे सावन के महीने में इस काम को कर लिया है तो आपको पीछे मुड़कर देखने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं होगी। आपका जीवन तरक्की से भर जाएगा, उन्नति से भर जाएगा और धन धान से भी भर जाएगा। घर में खुशियाँ ही खुशियाँ होगी, आपका मन भी शांत रहेगा, प्रसन्न रहेगा। बहुत ही खास बात है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जिसे चढ़ाने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए देखिए, महादेव को हमें सावन के महीने में 108 चीज़ें कौन-कौन सी समर्पित करनी है। वो हैं 108 चावल के दाने, मूंग के दाने, मूंगफली के दाने हो सकते हैं, बेलपत्र हो सकते हैं, फूल, गेहूं, लौंग, कमलगट्टा, यानी कि कुछ भी, कुछ भी, यानी कि सिक्के भी हो सकते हैं, पैसे भी हो सकते हैं। आपको शिवलिंग पर 108 चीज़ें आपकी इच्छा अनुसार कुछ भी आप ले सकते हैं। ध्यान रखें कि जब भी आप शिवलिंग पर 108 चीज़ें चढ़ाने जाते हैं तो वो खंडित ना हो, क्योंकि खंडित चढ़ाने से महादेव नाराज हो जाते हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी नहीं होती। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि आप जो भी 108 चीज़ें चढ़ाते हैं वो साबुत होने चाहिए। जैसे कि साबुत मूंग का दाना हो गया, साबुत आपकी मूंगफली दाने हो गए, साबुत गेहूं के दाने हो गए और साबुत ही चावल। आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है। चलिए जानते हैं दूसरी बात, क्या पूरे सावन के महीने में आपको चढ़ाना है या नहीं। देखिए, इस बार सावन का महीना 2 महीने का होने वाला है, यानी कि 59 डेज का। तो आप पूरे सावन के महीने में 108 चीज़ें चढ़ा सकते हैं, तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है। आपको इसके लिए एक नियम बनाना होगा, यानी कि आपने 108 चीज़ें ले ली हैं। यदि आपने सावन के पहले दिन 108 चीज़ों में इसकी मूंग आपने चढ़ाई है और दूसरे दिन आपका मन किया कि मुझे आज तो फूल चढ़ाना है या अक्षय चढ़ाना है, या फिर आपको गेहूँ चढ़ाना है तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप 108 चीज़ें चढ़ा सकते हैं। यानी कि आप बदल बदल कर पूरे सावन के महीने 108 चीज़ें चढ़ा सकते हैं महादेव के ऊपर। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि पूजा आपको करनी है, फल आपको प्राप्त करना है, इच्छाएँ आपकी पूरी होनी है, मनोकामनाएँ आपकी पूरी होनी है तो ये डिपेंड भी आपके ऊपर करता है कि 108 चीज़ें आपको कौन सी लेनी है। मेरा काम मात्र आपके क्वेश्चन का आंसर देना था, तो आपको पूरी तरह समझाने की कोशिश कर रही हूँ, पूज्य गुरु जी कथा सुनकर ही तो ये आप ले लें। इसके बाद आप एक नियम बना लें कि पूरे सावन के महीने में रोज़ आप चढ़ा सकते हैं तो रोज़ चढ़ाइए। यदि आप तीन दिन का नियम ले लें कि हर तीन दिन में मुझे चढ़ाना है तो आप तीन दिन का नियम बना लीजिए। और यदि आप सिर्फ सावन के सोमवार में ही 108 चीज़ें शिवलिंग पर समर्पित करते हैं तो ये नियम भी आप बना सकते हैं। और दूसरी बात, यदि मासिक शिवरात्रि है उस पर आपको चढ़ाना है 108 चीज़ें तो उसका भी आप नियम बना लीजिए। यानी कि नियम आपको बनाना है, 108 चीज़ें आपको समर्पित करनी है और महादेव इच्छाएं भी आपकी पूरी करने वाले हैं। ठीक है, तो आपके ऊपर ये डिपेंड करता है, तो आप नियम ज़रूर से बना लीजिएगा। और आप जानते हैं कि आपके घर में जो शिवलिंग है उस पर आपको ये 108 चीज़ें समर्पित करनी चाहिए या नहीं। तो जी हाँ, बिल्कुल, आप घर में महादेव आपके विराजमान हैं, शिवलिंग विराजमान है, तो आप बिल्कुल 108 चीज़ें उन पर समर्पित कर सकते हैं, क्योंकि सावन के महीने में महादेव पृथ्वी लोक पर आ जाते हैं। इसका मतलब ये है कि आपके घर में भी महादेव का वास हो जाता है। तो आप एक कंकर को भी शंकर।